Hello friends, swagat hai aapka hamare channel पर आज फिर से नए टॉपिक के साथ। तो फ्रेंड्स, आज आपको जो है भारतीय रेलवे के बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बताने वाला हूं आपको, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस अपडेट के लिए जो है करीब दो साल से जो है लोग इसको इस अपडेट का इंतज़ार कर रहे थे कि कब ये स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि जब से लॉकडाउन हुआ था स्टार्ट, तब से इस अब इसको जो है बंद कर दिया था इस फैसिलिटी को, जिसके लिए जो अब अपडेट किया है रेलवे ने कि उस सर्विस को अभी फिर से स्टार्ट करने वाला है। तो क्या अपडेट है वो और कौन सी ऐसी सर्विस है जो दो साल से बंद थी जो अब स्टार्ट होने वाली है, जिसका आप सबको बेसब्री से इंतज़ार था, जिसका मुझे भी इंतज़ार था, जितने भी लोग ट्रैवल करते हैं भारतीय रेलवे में उन सबको इंतज़ार था कि ये सर्विस फिर से स्टार्ट कर दिया जाए, फिर से बहाल कर दिया जाए। तो भारतीय रेलवे जो है अब इसे स्टार्ट करने का फिर से प्लान कर रहा है। तो क्या वो अपडेट है फ्रेंड्स, तो आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप मैं सारी जानकारी देने वाला हूं, तो आपके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। आप आगे बढ़ने से पहले एक प्यारा रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि भारतीय रेलवे से रिलेटेड आपको नए अपडेट जो भी हो इस वीडियो पे इस माध्यम से मिलती रहे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं ऐसा क्या अपडेट है। तो फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है, रेल यात्रा करने वालों के लिए ज़रूरी खबर ये है कि भारतीय रेलवे ने कोरोना काल के समय बंद हुए Senior Citizen और खिलाड़ियों समेत दूसरे कैटेगरी के यात्रियों को रियायत टिकट मतलब टिकट में कंसेशन देने की सेवा जो है फिर से शुरू करने के पर सवाल प्लान करना शुरू कर दिया है। दरअसल आलोचनाओं के बाद रेलवे वरिष्ठ नागरिकों के लिए रियायतें बहाल करने पर विचार कर रहा है, लेकिन संभव है यह केवल सामान्य और शयनयान श्रेणी के लिए होगा। ये मतलब ये नॉर्मल क्लास या फिर जो है स्लीपर क्लास के लिए ही ये होगा, ये जो कंसेशन दिया जाएगा ये सभी क्लास के लिए नहीं होगा। रेलवे के मुताबिक जो मिली जानकारी है इसके अनुसार सरकार इसके नियम और शर्त में जैसे एज में जो है बदलाव कर सकती है। जो आयु जो मापदंड था इनका, जो पहले से इन्होंने जो रूल बना रखा था एज का, एज लिमिट का, उसमें ये हो सकता है बदलाव कर सकती है। ऐसा हो सकता है कि सरकार रियायती किरायों की सुविधा सत्तर वर्ष से ऊपर के लोगों को मुहैया कराएगी, जो पहले अट्ठावन वर्ष की महिलाओं और साठ वर्ष के पुरुषों के लिए था। वो अब हो सकता है कि इसके पीछे मुख्य कारण बुजुर्गों के लिए सब्सिडी बरकरार रखते हुए इन रियायतों को देने से रेलवे पर पड़ने वाले वित्तीय भार का समायोजन करना है। गौरतलब है कि रेलवे ने मार्च 2020 से पहले वरिष्ठ नागरिकों के मामले में महिलाओं को किराए पर 50% और पुरुषों को सभी क्लास में रेल सफ़र करने के लिए 40% छूट देता था। रेलवे की तरफ से ये छूट लेने के लिए बुजुर्ग महिलाओं के लिए न्यूनतम एज जो है अट्ठावन वर्ष था और पुरुष के लिए जो है साठ साल था, लेकिन कोरोना काल के बाद इन्हें मिलने वाली रियायत पूरी तरह से ख़त्म कर दी गई थी।
हम समझते हैं कि ये रियायत बुज़ुर्गों की मदद करती है और हमने कभी नहीं कहा कि हम इसे पूरी तरह से ख़त्म करने जा रहे हैं, ये रेलवे का कहना है। हम इसी समीक्षा, इसकी हम समीक्षा कर रहे हैं और इस पर फैसला लेंगे। और रेलवे की तरफ से संकेत दिया गया है कि रेलवे बोर्ड वरिष्ठ नागरिकों की रियायत के लिए आयु मापदंड को जो है बदलाव करने और इसे केवल सत्तर वर्ष से ऊपर के लोगों के लिए ही मुहैया कराने पर विचार कर रहा है। यह रेलवे के दायित्वों को सीमित करेगा। जैसा कि आपको पता है 2020 में कोरोना वायरस महामारी के दौरान वापस लेने से पहले वरिष्ठ नागरिक रियायत अट्ठावन वर्ष और उससे अधिक आयु की महिलाओं को और 60 वर्ष और उससे अधिक आयु के पुरुष के लिए थी। महिलाएँ 50% छूट के लिए पात्र थी। पुरुष और ट्रांसजेंडर सभी श्रेणियों में 40% छूट का लाभ उठा सकते थे। रेलवे जिस एक और प्रावधान पर विचार कर रहा है वो है रियायतों को केवल गैर वातानुकूलित श्रेणी की यात्रा तक सीमित करना, मतलब ओनली फॉर स्लीपर के लिए, एसी के लिए नहीं मिलेगा। एक सूत्र ये भी कह रहा है, तर्क यह है कि अगर हम इसे शयनयान और सामान्य श्रेणियों तक सीमित रखते हैं तो हम सत्तर प्रतिशत यात्रियों को समायोजित कर लेंगे। ये कुछ विकल्प हैं जिन पर हम विचार कर रहे हैं और किसी भी चीज़ को अंतिम रूप नहीं दिया गया है। रेलवे एक अन्य विकल्प पर भी विचार कर रहा है, वो यह है कि सभी ट्रेनों में प्रीमियम तत्काल योजना शुरू की जाए। इससे उच्च राजस्व उत्पन्न करने में मदद मिलेगी, जो रियायतों के बोझ को वहन करने में उपयोगी हो सकता है। यह योजना फिलहाल करीब 80 ट्रेनों में ही लागू है। प्रीमियम तत्काल योजना रेलवे द्वारा शुरू किया गया एक कोटा है जो कुछ सीटों सीटें गतिशील किराया मूल्य निर्धारण के, के साथ आरक्षित करता है। यह कोटा अंतिम समय में यात्रा की योजना बनाने वाले यात्रियों की सुविधा के लिए है जो थोड़ा अतिरिक्त खर्च करने को तैयार हैं। प्रीमियम तत्काल किराए में मूल train किराया और अतिरिक्त तत्काल शुल्क शामिल होता है। पिछले सप्ताह रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने संसद में एक सवाल के जवाब में कहा था कि रियायतें देने की लागत रेलवे पर भारी पड़ती है। उन्होंने कहा था, विभिन्न चुनौतियों के मद्देनज़र वरिष्ठ नागरिकों सहित सभी श्रेणियों के यात्रियों को रियायतें देने में दायरा बढ़ाना सही नहीं है। दरअसल वरिष्ठ नागरिकों को रियायत देने के पीछे बड़ी वजह थी कि ज़्यादातर बुजुर्गों के पास सोर्स ऑफ इनकम की कमी होती है। इसके बाद मार्च 2020 में कोरोना महामारी शुरू होने के बाद सरकार ने रेल सफ़र करने के लिए उन्हें दी जाने वाली रियायतों को निलंबित कर दिया था। ऐसे में वरिष्ठ नागरिकों के लिए रेल सफ़र महंगा पड़ रहा था। इसीलिए जो है अब रेलवे जो है फिर से विचार कर रहा है कि जितने भी वरिष्ठ नागरिक हैं इनके हमारे हिंदुस्तान में, जिनको पहले सिक्सटी एज में सिक्सटी प्लस जो एज था जिनका, उनको रियायत देती थी रेलवे, लेकिन अब जो विचार कर रही है वो सिक्सटी को हटा करके अब सेवेंटी ईयर्स का एज जो है ये मैंडेटरी कर दिया है। जिनका भी सत्तर साल एज होगा, सत्तर साल वाले को ही, चाहे जेंट्स हो चाहे लेडीज़ हो, उनको रियायत मिलेगा, वरना रियायत नहीं मिलेगा। सत्तर साल से नीचे वाले को कोई कंसेशन नहीं मिलने वाला है, चाहे वो लेडीज़ हो चाहे वो जेंट्स हो। साथ ही साथ सिर्फ ओनली स्लीपर क्लास के लिए ही कंसेशन दिया जाएगा। Third AC, second AC, first AC किसी भी क्लास में आपको कंसेशन नहीं दिया जाएगा। राजधानी में कोई कंसेशन नहीं दिया जाएगा। इस पर रेलवे विचार कर रही है। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये नया अपडेट आपके लिए निकल करके आया था कि भारतीय रेलवे जो है बहुत जल्द आपका कंसेशन जो है ये वरिष्ठ नागरिकों के लिए जो senior citizen Consession कोटा था इस पर कंसेशन लाने वाली है। तो ये जैसे ही स्टार्ट होगा आपको एक इसके ऊपर फिर से एक नया वीडियो बना करके अपडेट कर दिया जाएगा कि अब ये स्टार्ट हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये थी छोटी जानकारी आपके लिए जो सीएनसी कोटे के लिए जो आपको मैंने आज बताया है सारा डिटेल। ये जो है बिल्कुल ये स्टार्ट होने वाला है। ये हो सकता है कि अभी ये स्टार्ट हो जाए या फिर दो दिन, चार दिन, दस दिन या फिर महीने दिन में स्टार्ट हो जाए, लेकिन ये बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाला है क्योंकि ये खुद जो है रेलवे जो मिनिस्टर है हमारे अश्विनी वैष्णव ने जो संसद भवन में ये बात कही थी। तो हो सकता है ये वीडियो ये आपको जो है बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाए। तो फ्रेंड्स ये थी छोटी जानकारी आपके लिए। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। तो मिलते हैं फिर फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।